आप सभी का स्वागत है हमारी यूटूब के M.E.C.1 टुटोरियल में आज का मेरा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ग्रामर से जो की है कंजंग्शन आप लोगों कंजंग्शन पता होगा लेकिन जैसा मैं आज आपको बताऊंगा वो आप कहीं किताब में भी नहीं पढ़ेंगे और ना ही कोई टीचर आपको ऐसा बता पाएगा कि कंजंग्शन के क्या मतलब होते हैं और कंजंग्शन कैसी यूज होते हैं उससे पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि हमारा फेस्बुक ग्रूप आप जरूँड करें कुइक स्मार्ट से इसमें मैं आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से बताता रहूंगा कि कैसे हम अपने मैस के क्वेशन कैसे सॉल्ब कर सकते हैं टाइम मेनेज्मेंट के साथ और आप से रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल आप जरूर सब्सक्राइब करें यूट्यूब के जिससे कि आपको आगी भी इंफॉर्मेशन अपडेट होते रहें क्योंकि MEC1 टुटोरियल उन दोस्तों जब पहुशने का इनिसियेटिव है जो कोचिंग्स नहीं कर पाते हैं और जो घर पे प्रेक्टिस और पढ़ाई करके कॉंपटिशन के तियारी करना चाते हैं उन दोस्तों के लिए यह बेस्ट प्लेटफॉर्म है MEC1 टुटोरियल क्योंकि इसमें मैं आपको मैस रिस्दिंग और इंग्लिस से लिटर बहुत से चीज़े बताता रहूंगा तो आप मेना चैनल जरूर से जरूर से सब्सक्राइब करें तो चलिए स्टार्ट करते हैं कंजंग्सन फ्रेंड यह कंजंग्सन मैंने बाइ हैं इनको नोट कर लिया हैं बस आपको लोगों को जल्दी से समझा देना है फ्रेंड यह वीडियो आफ सुरू से आखरी तक कम book चरूर करने हुं तो यह स्टार्ट करते हैं टाइफ फर्ष से डाइफ फर्ष वो कंजंग्सन होते हैं जो हमारे बोक प्लस और बोक माइनिस सेंटेंश को जोरते हैं जैसे कि यहाइप एक लिखा उए दोश्कांग्शन विच जउन्ट सिङ्टर सेंटेंश बोगोग मा है मैं आपको समझा देता हूं कि पहला हमारे यह आप हैं because because का basic meaning आपको ही पता है वह होता है जो हम को ही पता है क्योंकि because भी हमारा both plus या positive sentence और both minus या negative sentence को जोड़ता है जैसे कि कोई sentence है because बीच में है तो उसके left hand पे भी positive बात होगी और उसके right hand पे भी positive बात होगी अगर because बीच में है उसके left hand पे negative बात लिखी है तो obviously उसके right hand पे भी negative बात होगी this is the meaning of both positive और both negative दूसरे conjunction पे आते हैं as as के आप लोगों को मैं बताता हूं कि as के दो मीनिम होते है के समान के तर है जैसे यहाँ पे example देखिए अनिल is as my brother तो इसकी हिंदी के होई अनिल मेरे भाई की तरह है या भाई के समान है जैसा है कि since का basic meaning होता है तब से अब तक जाम पल लेता है since January तो इसका क्या मतलब हो क्या जन्वरी से अब तक since भी हमारा both plus और both minus sentence को जोडता है कि फॉर पर आते हैं कि फ्रेंट्स फॉर के हमारे तीन basic meaning होते हैं आप लोगों को नहीं पता होगा फॉर आप लोगों को बस पता होगा के लियो होता है वह होता है लेकिन फॉर के दो meaning और भी होते हैं यह फॉर के दो meaning हम आपको close test में बताएंगे कि देखिए यहां पर इसका meaning यह आ रहा है तो पहला meaning हमारा for के लिए होता है के लिए जैसे कि for the exam for two year for three year okay of for का दूसरा meaning duration होता है and last क्यूंकी मतलब की because for का meaning because भी होता है जलिए एक notes यहां पर देखिए यह जो मैने चार आपको conjunction बता है तो इन चारों का मतलब same होता है क्यूंकी because और use भी same होता है means because as since for यह चारों sentence इस चार कंजंक्शन अगर किसी भी sentence को जोड़ेंगे तो उनके left और right hand पर positive sentence होंगे और अगर कोई यह conjunction अगर negative sentence को जोड़ेंगे तो इनके left और right पर negative sentence रहेंगे okay यहाद रखेगा मैं रिपीट कर रहा हूं कि यह चार कंजंक्शन का use same होता है इनका same meaning होता है क्यूंकि और यह sentence दो positive और दो negative sentence को जोड़ते हैं अगर because के left hand पर positive बात लेकी है तो उसके right hand पर भी positive बात लेकी रहेगी same as के लिए है since के लिए है for के लिए है friends examples देख लिए अनिल पास because he is very hard working मतलग कि because पर देखिये मैं आपको बता दा पॉजिटिव और negative sentence plus minus वही देखिये because के आगे यह past है तो यह positive बात बोला है और उसके बात जो right hand पर भी पॉजिटिव बात होगी मतलग कि hard working मतलग कि यह positive चीज होगी बात आ रहा है अनिल अच दिखे अनिल पास because he is very hard working अब यहां पर आप as भी लगा सकते हैं sense भी लगा सकते हैं और for भी लगा सकते हैं यह सही होगा अब एक confusion में आपको यहां पर क्लियर कर देता हूं कि यह दो sentence के बीच में भी आ सकते हैं और यह दो sentence को start भी कर सकता है जैसे कि इसका उल्टा देखिए because अनिल is hard working plus he is past मतलग कि दो positive sentence को यह start भी कर सकता है कि आये अब negative sentence को भी देख लेते हैं देखिए यहां पर लिखा है अनिल is not hard working he failed तो यहां पर हम लोग because लिखा सकते हैं because अनिल is not hard working मतलग कि minus और वो क्या हो गया fail तो यहां पर देखिए because negative sentence को जोड रहा है पहले हम positive sentence को जोड रहे थे अब negative sentence को जोड रहा है और यहां पर हम as, since, for भी लगाएंगे तो यह भी हमारे सही होंगे negative sentence को जोड रहा है okay जैसे as अनिल is not hard working he failed since अनिल is not hard working he failed for अनिल is not hard working he failed means कहने का मतलग है कि यह जो हमारे 4 conjunction हमने आपको बता है यह starting में भी आ सकते हैं और यह sentence के बीच में भी आ सकते हैं दो positive और दो negative sentence को जोडने के लिए अब हम लोग next देखते हैं fifth conjunction क्या आप कहता है तो यहां पर fifth conjunction हमारे है therefore therefore का भी मतलब होता है इसलिए उससे पहले मैं बतातु कि जो मैंने चार आपको अभी conjunction बता है इनका meaning same है क्योंकि because और इनका same use भी है यह both plus sentence को जोड़ेंगे और both minus को जोड़ेंगे यह starting में भी आ सकते हैं और पीच में भी आ सकते हैं दो sentence के बीच में भी आ सकते हैं अब देखिए यहां से अब मैं change कर रहा हूँ therefore, so and hence इन तीनों का मतलब होता है इसलिए यह तीनों ही यह दो sentence को जोड़ सकते हैं दो positive और दो negative sentence को तेके example हमारा Anil is so good that everyone like him यहां पे so हमारा conjunction है Anil is so good मतलब की Anil बहुत अच्छा है की that का मतलब होता है हिंदी में की everyone like him और सभी लोग उसे पसंद करते हैं मतलब की positive बात बता है यहां पे so good हमारा positive हो गया और everyone like him यह भी हमारा positive हो गया मतलब की so हमारे positive sentence को जोड़ रहा है एक आपको यहां पे important चीज़ बता दू की so के बाद तुरंत executive आएगा executive के बाद हमारा that आएगा और that के बाद subject plus work अब देखें यहां पे show आया show के बाद good हमारा यहां पे executive है dad आगया key फिर हमारा subject आएगा everyone यहां पे हमारा subject है और word हमारा आगया like him और सभी उसे पसंद करते हैं यह format आप याद रखेगा show का आए नेक्स explain करता हूँ hence hence का भी basic meaning इसलिए होता है यह 99% 99 ही इसका मतलब इसलिए होता है 1% 0.01% इसका meaning दूसरा होता है लेकि वह मैं नहीं बता रहा हूँ कि उसका मतलब जानना भी जरूरी नहीं है इतना जाननी कि hence का basic मतलब इसलिए ही होता है और hence भी बहुत positive और बहुत negative sentence को जोड़ता है जैसे कि यहाँ पर देखे एक दाम पहले अनिल वह अलवेज sleeping in the class therefore he failed और वह class में सोता था मतलब sleeping in the class class में सोना यह गलत बात है तो यह क्या हो गया negative और वह क्या हुआ फेड निगेटिव और therefore in sentence को जोड़ रहा है अनिल और हमेशा class में सोता था इसलिए वह फेड हो गया तो यहाँ पर यह इसका मतलब हो गया इसलिए और देखे फ्रेंट एक नोट से मैं आपको बता चुका हूँ एक बाद रेपीट कर रहा हूँ कि hence so और therefore से sentence कभी भी start नहीं हो सकते यह दो sentence के बीच में ही आएंगे only यह आप याद रखेगा यह तीन sentence therefore, so and hence यह अब next शुरू करते हैं type 2 friends type 2 हमारे भी conjunction होते है but यह दो reverse और opposite sentence को जोडते है अगर एक sentence positive है तो उसका दूसरा part negative होगा अगर पहला part negative है तो उसका दूसरा part obvious positive होगा तो यह हमारे second type में आते हैं अब देखते हैं कौन-कौन से ऐसे conjunction है जो opposite sentence को जोडते हैं दो reverse sentence को जोडते हैं इसमें पहला है दो और उसका बड़ा भाई although मतलब से हम होता है यद्दपी हाला की example देखे although Anil was always sleeping in the class he passed मतलब वो क्लास में सोता था और पास भी हो गया कितने अच्छी बात है तो यहां पे although conjunction का काम कर रहा है दो reverse sentence को जोडने के लिए always sleeping in the class sleeping in the class हमारी यहां पे आ गई negative बात और वो पास हो गया तो यह positive बात हो गई और friends दूसरा example हमारा है although से लेकिन वो sentence के बीच में आ रहा पहला example हमारा था sentence के दो reverse sentence के पहले starting में आया है ऐसा जुरू नहीं कि although हमेसा पहले ही start के although हमेसा पीच में भी आ सकता है और यहां पे जैसा कि आपने although लिखा यहां पे दो भी लिखेंगे तो भी हमारा सही है ओके यह confusion ना रहे हैं आप लोग देखे दूसरा अनिल past although he was always sleeping in the class मतला although यहां पे बीच में आ गया है यहां पे दो भी हम लगा सकते हैं कोई problem नहीं है तो देखे पहला क्या past यह positive बात बता रहा है और always sleeping in the class यह negative बात हो गई तो दो reverse sentence को हमारा दो और although जोडते हैं और यह पहले भी आ सकते हैं और बीच में भी आ सकते हैं जैसा कि example मैं आपको दिखा रहा हूँ चलिए next देखते हैं despite और in spite of friends in spite of और despite of भी हमारे सेम although और दो की तरह हैं लेकिन इसमें एक basic चीज है कि despite कभी भी off का use नहीं करता है in spite of का use करता है error में भी mainly ऐसे आ जाते हैं in spite और despite of का basic meaning होता है कि बावजूद और यह भी दो reverse sentence को ही जोड़ता है और यह स्टार्टिंग में भी आ सकता है और दो reverse sentence के बीच में आ सकता है देखे पहला example हमारा है स्टार्टिंग में in spite of working hard अनिल failed in the examination वह work hard करता था फिर भी वह failed हो गया तो यह reverse बात हो गई तो और इसमें हम despite भी लगा सकते हैं तो भी हमारा सही है sentence despite working hard अनिल failed in the examination despite के साथ हम off यूज नहीं करता है इसलिए मैंने spite के start off नहीं बोला ठीके अब देखे दूसरा sentence यह देखे in spite और despite हमारी दो sentence के बीच में भी आ सकते हैं तो यह अनिल failed in the examination यह negative बात हो गई failed in spite of working hard कड़ी में हिनत के बावजूर अनिल failed हो गया friends यहाँ पे तीसरा example भी आपको मैं समझा देता हूँ क्योंकि in spite or despite of से तीन rule बताऊंगा जो कि आपको बहुत important है और वह यह example से आप समझ सकते हैं in spite of heavy rains the team play the match मतला यहाँ पे heavy rains एक negative बात बता रहा है और team ने match खेला तो यह positive बात हो गई यहाँ पे despite भी आ सकता है despite heavy rains the team play the match दोनों sentence correct है हमारे अब आईए देखे मैं आपको rules बता देता हूँ इसमें तीन basic rules लगते हैं यहाँ पे मैं despite लिख देता हूँ कि आप लोग confused नहीं despite भी use हो सकता है या नहीं तो despite और despite ठीक है यह use हो सकते है no doubt बस of ने use होगा in spite of use होता है तो rule देखते है हम लोग friends मैं rules आपको dictate कर रहा हूँ आप लोग note कर लिजए पहला rule आप देखिए in spite of despite वाले sentence में या तो verb आएगा या subject आएगा दोनों एक साथ नहीं आ सकते अधर कहने का मतलब है कि in spite of or despite के साथ अगर वय आएगा तो Ving form में आएगा और मतलब दोनों में कोई एक ही आएगा noun आएगा या फिर verb आएगा और verb आएगा तो Ving form में आएगा दूसरा rule लेकिये in spite of or despite में अगर वर्व आएगा तो वि आएएंजी फॉर्म में आएगा तो एक ब्रैकेट में अंदर छोटे से लिखे इंस्पाइट आफ प्लस वि आएंजी और दिश्पाइट प्लस वि आएंजी यह आप ब्रैकेट बनाके क्लोज कर दीजें पॉर्ण दाकेट कोसे लिएक्जांप्ल देकिए यहापर वर्किंग मतलब कि इंस्पाइट उफ वि आ इड फॉर्म हमारा आ गया यह हमारा हार्ड एक अड़ बतारा है गर्व्रिय की वर्किंग हार्ट करता था व्याईगी फॉर्म में आगया और यह देखे हमारा in spite of heavy rains rains हमारा यहाँ पर क्या है noun मैंने बता है ना भी कि अगर verb आएगा तो व्याईगी फॉर्म में आएगा और अगर noun आएगा तो simple noun आजाएगा in spite of noun नयुकुन होकी जिर्स टोरे मिनौ-जिर्स जो और उनों घ्ẫn अब दो यहां लिए वर्किंग अट क ağम लगिए, आधा सेंटेंस टोगेष है श्यक्षिति आएल तो फेल्स सुन टो रंपनीएत्ष तो न यहां था сх़ुन आपको मैंनली बदाना था कि in spig ।ॐ और डिस्पाइट कोई ऐगा तो विंग वह नान गाप हो जाएगा वह से अगर नाँण आएगा तो वर्ब proportions वह जाएगा तो यहां पर देखिंग वह नाँणाया है हमारा फिर्ost चिरें और जोट थी में अफ। बात कि यह हमारे incomplete sentence के बीच में ही आते हैं मतलब कि verb रहेगा तो noun gap हो जाएगा noun रहेगा तो verb gap हो जाएगा और इसी का same ulta हमारा दो और although के साथ होता है मतलब same ulta condition है कि वो दो complete sentence के बीच में ही आते हैं अब देखें यहां पे although में यहां पे verb और helping verb हमारे सब साथ में verb हैं noun हैं लेकिन यहां पे अलग अलग है verb आया तो noun gap हो गया और यहां पे noun आया तो verb gap हो गया बश्य चीज़े important आपको बता नहीं थी हमें next sentence है हमारा conjunction however however का भी हमारा basic meaning होता है यद्दपी हाला की यह भी दो reverse sentence को जोडता है इसका basic meaning यद्दपी हाला भी होता है और दूसा meaning होता है इतना सब होने के बाद भी देखे example क्या है अनिल वाज always sleeping in the class however he passed मतलो वह अनिल क्लास में सोता था और वह past भी हो गया however past के नीचे हमें यहां पे plus लगा देंगे और sleeping in the class negative बात बता रहा है और उनके sentence के बीच में हमारा how where आया है conjunction का काम कर रहा है दो sentence को reverse sentence को जोड रहा है और friends यहां पे एक note डाल के लिख लीजिए अपने notes में कि however कभी भी reverse sentence के starting में नहीं आ सकता है हमेशा reverse sentence के बीच में ही आएगा मतलब कि however दो reverse sentence के बीच में ही आ सकता है तो इससे एक आपको idea लग जाएगा अगर आप पहरा जंबल कर रहा है और paragraph में कोई भी दे रखा है वो however से start कर रहा है ABCD में तो आप समझें यह हमारा first sentence बिल्कुल भी नहीं हो सकता है इससे पहले कोई positive बात हो रही होगी या negative बात हो रही होगी क्योंकि however हमारा reverse sentence को जोडता है ठीक है यह आप याद रखेगा भूले नहीं next conjunction हमारा है but but भी हमारा reverse sentence को जोडता है ठीक है but के अगर एक side positive बात है तो दूसरी negative होगी अगर दूसरी बात पहली बात negative होगी तो दूसरी बात positive होगी ठीक है यह भी howver जैसे ही है बिल्कुल आप इसको समझ लीजे मैं आपको close test में यही ऐसी बताऊंगा कि हाँ but आया तो इससे पहले positive बात हो रही होगी और उसके बाद अब negative बात होगी बट भी हमारा दो reverse sentence को जोडता है और उनके बीच में आता है जैसे अनिल केम टू सुनील हाउस बट कुट नॉट मेट हैं अनिल सुनील के घर आया बदा यह positive बात हो गई और बट कुट नॉट मिट हिम और यहां पर यह निगेटिव बाल बता रहा है दूसरा हमारा है येट येट का basic meaning होता है फिर भी इतना सब होने पर भी देखिए एक्सांपल है अनिल ट्राइड हिस बेस्ट येट कुट नॉट पास कुट नॉट पास हमारा निगेटिव है और वो बेस्ट ट्राइड अपना कर रहा है वो पॉस्टिव बाल बता रहा है और ये दो रिवर्स एंटेंस को जोड रहा है मतलब इसका हिंदी मिनिंग हो गया अनिल ने पूरी कोशिस की फिर भी पास नहीं हो पाया अब नेक्स हमारा है नेवर दखल रहें नेवर्दलैस नेवर दखल अब का भी बेसिक मेनिंग फिर भी होता है ये भी दो पॉर्प पॉज एंटेंस को जोड़ता है नेवर दलेस देखें बीच में आया पास पॉजिटिव बात है और स्लीपिंग दा क्लास हमारी निगेटिव बात है आईए अब हम लोग अपना नेक्स्ट कंजेंशन सेंटेंस पताते हैं नन दलेस इसका भी बेसिक में नहीं होता है फिर भी अगी देखें अनिव वास ऑलवेश लीपिंग दा क्लास नंदलेस ही पास तो यहां पर यह पास बता रहा है और स्लीपिंग दा क्लास इस नेगेटिव और इन दोनों सेंटेंस रिवर्स को जोड रहा है नंदलेस अब बिसिक इंपॉर्टेंट है यहां पर इंस्टेट आफ इंस्टेंट आफ में मैं आपको एक इंपोर्टन रूल बताऊंगा इंस्टेंट आफ का मतलब होता है के बजाए यह भी दो रिवर सेंटेंस को जोड़ता है देखें इंस्टेंट आफ अनिल सुनील वेंट टू दा मार्केट हिंदी मीनिंग निकालते हैं इसका अनिल के बजाए सुनील मार्केट गया नेक्स देखें इंस्टेंट आफ है हमारा के बजाए तो दूसरा देखें इंस्टेंट आफ फ्रांस अनिल वेंट टू जर्मनी मतलब कि फ्रांस के बजाए अनिल जर्मनी चला गया अब यहां पर एक रूल लिखनी चे इंस्टेट आफ के बाद या तो नाउन आएगा या वर्व आएगा अगर वर्व आएगा तो विए इंजी फॉर्म में आएगा ठीक है इसका एक्जांपल देखें नीचे देखें इंस्टेट ओफ गूइंग विया एंजी फॉर्म है तो फ्रांस अनिल वेंट टू जर्मनी ठीक है अब यहां पर इस यह संटेंस स्टेंस स्टार्टिंग में आगा इंस्टेट ओफ अब ये दू सेंटेंस के बीच में आएगा ये देखें दूसरा एक्जाम्पिल अनिल वेंट टू जर्मनी इंस्टेट ओफ गूइंग टू फ्रांस मतला हिंदी मीनिंग इसका हो गया फ्रांस जाने के बजाए अनिल जर्मनी चला गया तो यहां पर ये बीच में आ गया और वर्व हमारा विया इंजी में आया तो बस यह आद देखें इंस्टेट ओफ के बाद नाउन आएगा या वर्व आएगा अगर वर्व आएगा तो वि अगर शुआ है आपको प्रीपोजिशन के बाद हमेंसा अभजेक्ट आता है वर्ब सब्जेक्ट नहीं आता है तो यहाँ पर आफ हमारा प्रिपोजीशन है तो उसके बाद हमारा वर्ब आएगा तो वियाएंजी फॉर्म में आएगा ठीके हम आगे भी आपको बताते रहेंगे इसके बारे में पर इतना याद रखिए एक अबजक्त आता है वर्ब आएगा तो व्याएंजी फॉर्म में आएगा तो यव्याएंजी फॉर्म में आया यहाँ पे उफ गई ओफ के बाद गई इसन्ट उप के साथ कभी भी वर्ब और नाउण एक सात नहीं आए सकते आएंगे तो दोनों अलग आएंगे वर्ब आएगा तो नाउन हड़ जाएगा और वर्ब हमारा विंग फॉर्म में रहेगा और जब वर्ब नहीं रहेगा तो नाउन आएगा कि दोस्तों यह आपको मैंने पांच कंजंक्शन बताएं अब मैं आप लोगों को नेक्स्ट हमारा वीडियो रहेगा क्लोस टेस्ट एक मैं छोटा सा क्लोस टेस्ट आपको समझाऊंगा कि कैसे इनका यूज करके हम अपने आंसर तक पहुंचते हैं तो मैंने अगर आप लोगों ने मेरे नाउन और एग्जेक्ट्ट्व का वीडियो नहीं देखा तो आप उसको जरूर देख लें और यह वीडियो रहा कंजंक्शन भी हमारी क्लोस टेस्ट में हेल्प करेगा फ्रेट एग एग चोटी से बात में बता दूं कि इंगली हमारी जो ग्रामर है वो सब्जेक्ट वर्ब से आंसर निकलता है आपको में ली यह चीज़े पकड़नी चाहिए कि सब्जेक्ट कौन सा है वर्ब कौन सा है है क्लिप कौन सा है मेन वर्ब कौन सा है ninety nine percent जो इर आते हैं वो स कुछ grammar का पार्ट होता है है अब मैं आपको आगे भी बताऊंगे कैसे logic पार्ट काम यहां पर कर रहा है और कैसा यहां पर grammar का पार्ट काम कर रहा है है ओके चलिए दोस्तों यह आज का मेरा वीडियो आप लोगों कैसा लगा आप लाइक कमेंट जरूर करें और आपको कहीं भी कुछ प्राब्लम हो तो हमसे जरूर कॉंटेक्ट करिए और हमसे जरूर पूछे मैं आपको आपको सल्फ सेलिशन तुरन बताऊंगा और यह वीड वीडियो उन तक पहुचे जो रियली माइने में तैयारी कर रहे हैं और और इस वीडियो का लाब उठाएं थैंक्यू धन्यवाद दोस्तों लाइक कमेंट जरूर करिएगा बाई